ध्वानी और ले स्रिष्टी के ऐसे दो प्रमुख उपादान हैं जिन पर हमारी संपूर्ट स्रिष्टी टिकी हुई है नादा धीनम जगत कहकर अगर इस जगत को नाद के अधीन मना गया है तो ले को भी ब्रंभ की संग्या दी गई है ले हमारे जीवन में, हमारी स्रिष्टी में किस तरव व्याप्त है इसे हम इसी से समझ सकते हैं कि प्रित्वी अपनी धूरी पर एक निश्चित गती में घुंगती है सुर्योदे और सुर्यास्त एक निश्चित समय पर होता है रितुओं का चक्र एक निश्चित समय पर बदलता है हमारे दिल की धड़कन, हमारी नाड़ी की गती एक निश्चित ले में होती है और जब भी इनमें ब्योधान पैदा होता है, इस्तिती बिगड़ जाती है इसलिए विद्वनों ने यह भी कहा है, कि जहां ले नहीं, वहां प्रले भी असंभव नहीं है समय की समान गती को ले कहा जाता है संगीत में ले के मुखित तीन प्रकार माने गए हैं विलंबित, मद्ध और दुरुत ये तीनों ले समय सापेक्ष हैं अर्थात, मद्ध ले को आधार मानकर हैं विलंबित और दुरुत ले कई गती निर्धारित होती है तो सबसे पहले मद्ध ले, तीन तल धा, धिन, धिन, धा, धा, धिन, धिन, धा, धिन, ता, ता, धिन, धिन, धा, धा मदले में सामानित एक मात्रे से दूसरे मात्रे के अंतराल को एक सेकेंड का माना जाता है जब इसकी गती हम विलंबित कर देते हैं अर्थात एक मात्रे की अवधी दो सेकेंड का कर देते हैं तो उसे विलंबित ले कहा जाता है तीन ताल विलंबित ले में न देनेे देने-, देन, देने ता आ देन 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 देन। まだ बड़ है? देन देन देनित देन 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 देन、 देना इसी तरह एक मात्रा को जब हम आधे सेकेंड का कर देते हैं तब वह दुरूतले बन जाती है दुरूतले धा धिन धिन धा धिन धिन धा धिन धिन धा धिन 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 धा धिन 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 ध लाह को everyday가지 करने के लिए हम विभिन तालों का सहरा लेते हैं विभिन संगीत शैलियों का साहरा लेते हैं हमारा लोकसंगीत जो है वह मुखित लाह प्रधान होता ह exclusively के विभिन न शवरूप हमें देखने को मिलते हैं और यह महतोपुर्ण है कि ठेqi का स्वरूप गीत की गती, गीत के सब्द, गीत के भाव के अनुरूप बदलते रहते हैं जैसे कहरवा एक ताल है, लोकसंगित का ताल है इसका ठेका है धा, गे, ना, ती, ना, क, धे, ना दा, गे, न, ती, न, क, भे, न, लेकिन विभिन संगीत शैलियों में, विभिन गीत शैलियों में इसका स्वरूप बदल जाता है, तो आईए कहरवा के कुछ प्रकार सुनते हैं कर दो कि आईए कर दो आईए भूंगा है, तो आईए काक दोर एकिना भालव से जड़र शैलियों में अड़र चाहई का स्वरूप भी जड़र को जाता हैं झाल झाल जाश्तरी संगीत में भी लेके विभिन प्रकारों का प्रेयोग होता है, लेकिन यहां ठेके का मूल स्वरूप वही होता है, कश्मीर से कन्या कुमारी तक, जिस ताल में जो रचना गयी जाती है उसका ताल वही होता है, जबताल अगर महराष्ट्र में धीना धी धीना तीना तो बंगाल में भी ओधिना दिना तीना धिना ही है पंजाब में भी ओधिना दिना दि agon चाश्त्री संगित के विभिन गीत विधाओं के साथ संगत के लिए विभिन प्रकार के तालों की रचना हुई है जैसे दुरोपद हमारी बहुत प्राचीन गीट शैली है इसके साथ आमतोर पर चवताल का वादन होता है जो बारमत्राओं का ताल है। वैसे तो धुर्पद सूलताल में भी गया जाते हैं, तिब्रा में भी गया जाते हैं, लेकिन चार ताल इसका प्रमुख ताल माना गया है। चार ताल धा धा दिन ता की दा दिन ता ती त का त गदी गाना दा इसी प्रकार की एक प्रमुख गायनुशेली और भी है जिसे धमार और होरी कहा जाता है इसके साथ पखावज का ताल धमार बसता है का, धे, टे, धे, धा, आ, ग, टी, न, टी, न, ता, आ, आ, का, धे, टे, धा, आ, ग, टी, ट, टी ना ता आ कव ख्याल के लिए कई प्रकार के ताल हैं एक ताल है तिलवाडा है जूम रहा है तो आईए एक ताल सुनते हैं धिन धिन दागे तीरकीत तू ना कट ता दागे तीरकीत धी ना धिन धिन दागे तीरकीत तू ना कट ता दागे तीरकीत तू ना कट ता दागे तीरकीत तू ना कट ता दागे धी ना धिन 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 दागे तीरकीत तू ना कट ता दागे तीरकीत तू ना कट ता दागे ध एक ताल की प्रमुक विशेश्चता ये है कि यह विलंभित ले में भी बचता है मध्य ले में भी बचता है और दृत未ब भी बचता है अभी हमने मध्य ले में सुना इसका विलंभित शरूप इस तरह से हो जाएगा धिन धिन धा गे ती र कीट तुन ना कच ता धा गे ती र कीट धी इना धिन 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 धागे ती र कीट तुन धिन धिन धागे ती र कीट धी ना धिन धिन में ठुमरी एक बहुत प्रमुख्विदा है ठुमरी के साथ दीपचंदी जत आधितालों का प्रेव होता है दीपचंदी चौदा मात्रे की होती है जबकि जत सोला मात्रे का चौदा मात्रे की दीपचंदी सुनते हैं जिसे प्राचीन पुस्तकों में चाचर भी कहा गया है कहरवा लोक संगीत और सुगम संगीत का ताल है दादरा भी इसी प्रकार का एक ताल है आए आज हम दादरा सुनते हैं धा दे ना धा ते ना धा दे ना धा दे ना धा ते का दादरा के कुछ प्रकार धा दे करता है दे ना धा दे ना धा दे ना धा धादरा धा बादरा प्रकार धाल है ले तालों को एक संधरी प्रदान करता है संगीत को एक संधरी प्रदान करता है और ताल संगीत को अनुशासन के दाइरे में रखता है इसलिए ताल विहिन संगीत को अरन्य संगीत भी कहा गया है ताल हमारे संगीत का तल अर्थात आधार है इसलिए ले और ताल इन दोनों का महत्व संगीत में सर्वाधिक है